गौर से देखिए इस चेहरे को इस चेहरे के पीछे छुपा है एक शातिर अपराधी एक ऐसा अपराधी जिसने चोरी करने की एक नायाब तरकीब निकाली थी ऐसी तरकीब जिसके बारे में जानकर कुछ समय के लिए तो यूपी पुलिस के भी होश उड़ गए थे अपराधों को अंजाम देने के लिए शक्स चलाकी तो बहुत करता था लेकिन एक कहावत है ना कि चोर का साथ किस्मत भी जादा वक्त तक नहीं देती गौरतलब है कि यह इंसान नाबालिक बच्चों से मुबाइल चोरी करवाने का काम करता था लेकिन बस एक गलती की और चड़ गया चंदोली के जी आरपी के हकते जब इसकी तलाशी ली गई और अलग-अलग जगों पर रेड मारा गया तो पुलिस की आँखे फटी की फटी रह गए इस गिरो के पास से लगभग 11 मुबाइल बरामत किये गए आरपी ने पुलिस को बताया कि चंदेली और आसपास के इलाके से चुरा हुए फोन वो और उसके साथी मिलकर पश्चिम बंगाल के मालदा में ठीकाना लगाया करते थी पुलिस को शक है कि इस गिरो का नेटवर्क पश्चिम बंगाल से लेकर बंगलादेश तक फैला हुआ है दरसल ये शातिर अपरादी उस वक्त पुलिस के हाथ लग गया जब जी आरपी की टीम चैकिंग अभ्यान चला रही थी देर रात तकरीबन दो बजे प्लैटफॉर्म संख्या एक के पास बुक्स्टॉल के पास एक संदिग्ध खड़ा था पुलिस को देखते ही वो वहां से चंपत होनी के तयारी ही कर रहा था कि पुलिस ने इसे धरदबोचा कड़ी पुष्टाच में आरोपी ने कबूल किया है कि ये और इसके गिरहों के लोग बच्चे से भीर भाड़ वाले स्थानों से मोबाइल की चोरी करवाते है इसके लिए पूरी योजना तयार रहती है बच्चा पकड़ा गया तो तुरंट कोई महिला अभिवावक बनकर बहुत जाती थी और बच्चे को डांट फटकार कर माफी मांग लेती थी इस काम के लिए रिल्वे स्टेशन और बस स्टेंड और बाजार जैसी जगहों पर ये लोग काफी सक्रिय रहते हैं ये एक विक्ती अरेश्ट हुआ है जिसके बास से तिरपन इंडराइट फोन बरामद हुए है और यह बता रहा है कि यह छोटे बच्चों से उस जोड़ी कराते हैं दिबिन जन्पदों में आजमगार जनपूर्बनारव और यहां से ले आकर के कालिया चखजगह है मालदाọnव यह रहते हैं कि यह रहते हैं यह मुगदमा पढ़ाइल करें करीब 11 रुपी कीमत बताई जा रही है मुगदमा लिख करके इनको जल बाकी इंट्राइशन और हो रहा है यह देखते हैं इसमें और कनिकलता है हाँ यह इंट्रोगेशन आई है कि कालिया चकले जाएंगे और यह वहां से बंगलादेश को भी मोबाइल चोरी कहां बेचते हैं लोग चंदोली से उद्ध गुपता की रिपो